नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कच्ची हल्दी का बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला अचार और आसान तरीके से खाए जाने वाला भी। बताऊँगी आगे कि खाए जाने के लिए आसान शब्द मैंने क्यों यूज़ किया है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो, कच्ची हल्दी ढाई सौ ग्राम थी, उसे मैंने धोकर साफ करके छील कर और लंबाई में काट लिया है। मन चाहे स्लाइसेस में काट सकते हो। मैंने गाजर, मूली, अदरक और हरी मिर्च इनको भी लिया है। इनमें से आप किसी भी चीज़ को ऐड कर सकते हो और रिमूव भी कर सकते हो। तो सरसों के तेल को मैंने गरम कर लिया था, लगभग आधे लीटर सरसों का तेल था, जिसमें से मैंने यहाँ पर मुश्किल से 200 ग्राम ही लिया है। और तेल को गरम करके हमने ठंडा कर लिया था और वापस से गैस पर चढ़ाया है। गैस मेरी अभी ऑन है। सबसे पहले हमने यहाँ पर डाल दी है कच्ची हल्दी और अदरक, क्योंकि ये सबसे हार्ड होते हैं तो इनको हमको डाल देना है और थोड़ी सी देर लगभग तीन से चार मिनट तेज़ आंच पर पकाना है ताकि इनका जो आ, नमी है वो निकल जाए। और उसके बाद में हम इसमें दूसरी सब्जियाँ डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर मूली डाल दी है और गाजर डाल दी है। मिर्च को अभी हम नहीं डालेंगे क्योंकि मिर्च अपना कलर चेंज कर देगी। तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से चलाइए। आँच अभी भी, फ्लेम अभी भी फुल ही है। अभी मैंने फ्लेम को लो नहीं किया है क्योंकि हमें इनकी नमी निकालनी है। अगर हम लो कर देंगे तो क्या होगा कि ये गलने लग जाएँगे और इनका कलर चेंज हो जाएगा। तो लो फ्लेम पर इन्हें भी आपको दो मिनट मुश्किल से चलाना है और अगर नीचे आपको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा लग रही हैं तो फिर आप इसको थोड़ा सा टाइट हाथ से निकाल दीजिएगा। फिर इसमें डाल दीजिए आप मिर्च। मिर्च डालकर थोड़ा सा चलाइए और अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। मसाला जैसा कि मैंने अपने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि मैं एक साथ मसाला बनाकर मैंने रख लिया है, तो उसी मसाले में से एक कटोरी भर के मसाला, और अगर आप टेबल स्पून से जानना चाहेंगे तो ये लगभग चार से पाँच टेबल स्पून है। मसाले की क्वांटिटी आपकी सब्जियों की क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करेगी। काला नमक, सेंधा नमक और सादा नमक तीनों मैंने यहाँ पर लिए हैं। कश्मीरी लाल मिर्च ली है कलर के लिए। हल्दी हमने इसमें नहीं डाली है क्योंकि हल्दी ऑलरेडी हम हमने ली हुई है। कच्ची हल्दी का ही अचार है। कच्ची हल्दी की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा है, बाकी सब्जियों की थोड़ी कम है। तो मैंने जो आसान शब्द किया था ना खाने के लिए कि आसान आसानी से खाया जा सकता है, वो इसलिए किया था दोस्तों क्योंकि इसमें और सब्जियाँ होने के कारण ना बच्चे बड़े सभी बहुत आसानी से इस अचार को खा लेते हैं। और सबसे लास्ट में हम, हाँ, गैस की फ्लेम मैंने अभी बंद कर दी थी। जैसे ही मसाले डालने शुरू किए गैस की फ्लेम बंद कर दी थी। नींबू डाल दिए हैं। नींबू इसमें प्रिजर्वेटिव का काम किया, अगर आप काम करेगा। अगर आप बहुत लंबे समय तक रखना चाहते हैं इसको तो इसमें विनेगर डाल दीजिएगा वन फोर्थ कप के आसपास। अब हम इसको ठंडा होने देंगे और ये देखिए मेरा अचार बिल्कुल ठंडा हो गया है, थोड़ा सा थिक भी हो गया है।
और अब आज इस अचार को ना मैं भर कर रख दूँगी एक अपनी कांच के जार में। आप चाहें, अगर आप जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं तो आप इसमें विनेगर मत डालिए, फ्रिज में रखकर प्रयोग कीजिए, अदरवाइज़ विनेगर डालकर बाहर रखकर साल भर तक प्रयोग करेंगे ना, ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसे आप पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, थेपले के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हो। इसी के साथ साथ मैंने आज एक बहुत ही इंस्टेंट सा झटपट वाला नमकीन बनाया था, घर में कुछ था नहीं तो मैंने सोचा कुछ बना दिया जाए। तो यहाँ पर हमने लिया थोड़ा सा घी और थोड़ा सा ऑयल। उसके बाद में पफ्ड राइस, जिसको हम परमल भी बोलते हैं, उसका मैंने एक ढाई सौ ग्राम का पैकेट मंगवाया था। वो पूरा ढाई सौ ग्राम का पैकेट मैंने इसमें डाल दिया है। इनको हमें हल्का सा रोस्ट करना है। आप चाहें तो ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। धीमी आंच पर और काम आप करते जाइए और इसको बीच बीच में चलाते जाइएगा। लगभग पाँच से दस मिनट में ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाता है। हाथ में वैसे तो ये खुद ही बहुत सख्त होता है, लेकिन अगर आप हाथ में दबा कर देखेंगे ना इस तरह से, तो ये बिल्कुल आसानी से क्रंची हो जाता है। और जब इस तरह का ये क्रंची हो जाएगा तो हमें क्या करना है, इसको आप एक प्लेट में या ट्रे में या थाली में ट्रांसफ़र कर लीजिएगा और उसके बाद गैस पर फिर से चढ़ाइए कढ़ाई और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालिए, बिल्कुल ज़रा सा, थोड़े से बादाम और मैंने यहाँ पर मूंगफली ली है। आप चाहें तो इसमें मखाने भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें गरी ऐड कर सकते हैं, जो आप चाहें काजू भी ऐड कर सकते हैं, जो आपकी मर्ज़ी। और जैसे ही मूंगफली दाना और बादाम भुन जाएँगे, इसमें डाल दीजिए मीठा नीम यानी करी लीव्स, नमक, काली मिर्च पाउडर और इसके बाद में हल्दी पाउडर डाल दीजिए। अगर आप हल्दी का फ्लेवर चाहते हैं तो, नहीं तो सूखा भी अच्छा लगता है। और इसके बाद में इसको चलाइए और डाल दीजिए इसमें जो हमारे भुने हुए परमल है ना वो। इसके बाद में इसको अच्छे से चलाइए तो हल्दी से पूरा हमारा पीला हो जाएगा। और आप चाहें तो इसमें चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें इसके बाद में लास्ट में हम लोग ना इसमें नमकीन ऐड करते हैं, जो बाज़ार वाली नमकीन थी वो मैंने ऐड कर दी है, लॉन्ग सेव थे ये। और इसके बाद में इसे आप भर कर रख लीजिए। ये बहुत ही अमेजिंग सा नाश्ता होता है, लो कैलोरी होता है। और जब कभी ऐसा होता है ना शाम को बच्चे आ रहे हैं खेल के, तो आप इसमें प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया और टमाटर काट कर डाल दीजिए, बहुत बढ़िया सी भेल भी तैयार हो जाती है। अब मैंने इसको एयर टाइट डब्बे में भर कर रख दिया है और अब मैं हफ्ते भर तक इसको खाऊंगी। तो आप भी इसको बनाइएगा। अचार आपको कैसा लगा, आपने बनाया नहीं बनाया बताइएगा। जल्दी ही मिलते हैं नई वीडियो में नई ट्रिक्स, टिप्स और चीज़ों के साथ में। Bye bye.